सर आपका नाम?
मेरा नाम मोहम्मद इकबाल चौधरी है। मैं National Panthers Party से वाबस्ता हूँ।
जी सर, जिस तरीके से Delimitation commission की जो रिपोर्ट है वो सबमिट कर दी है और जम्मू कश्मीर में किसी भी टाइम जो है इलेक्शन हो सकते हैं, इसमें आपका क्या कहना है?
देखिए, इसमें मैं अपनी राय जो है आपके सामने ये रख सकता हूँ कि जो भी Delimitation का एक सिलसिला जो स्टार्ट हुआ, जिसके लिए तकरीबन काफ़ी मैं कहता हूँ पूरे रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर ये एक डिमांड थी कि आखिरकार और खुसूसन Panthers Party की मैं बात करूँगा, जिस पार्टी से मैं बिलोंग करता हूँ। हमारा वैसे ही काफ़ी देर से ये मुतालबा था कि आखिरकार जो है ये Delimitation कब जो है यहाँ पे लागू किया जाएगा। लेकिन होने को हो तो रहा है, या कल के रोज़ जो है वो इसकी रिपोर्ट जो है वो सबमिट भी की गई, लेकिन इसमें सबसे बड़ी धोखाधड़ी से जो है काम लिया गया। मैं कहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने जहाँ भी जो देखा कि कहाँ से हम फ़ायदा ले सकते हैं, कहाँ से हमारी सीटें निकल सकती हैं और किस तरीके से जो जो वो पचास पार की बात आज बड़े लंबे लंबे दावे करते हैं कि उस तरीके से, उसी तरीके से जो है उन्होंने जो है Delimitation को जो है आ, सामने लाकर और आ, लोगों को जो है ललीपॉप दिया गया। और सबसे पहले डिमांड ये थी कि Delimitation जो है वो 2021 के आ, के मुताबिक होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने अपनी मनमानी करते हुए जो है 2011 की सेंसस जो थी उसके मुताबिक जो है Delimitation को जो फ्रेम किया गया। उसके बाद में जो उज़रात आए, जब Delimitation की बात जो है सामने आई, जब लोगों ने देखा, पॉलिटिकल पार्टीज़ ने जब इसको जांचा कि भाई आखिरकार ये क्या तमाशा, जब सर्वे किया पॉलिटिकल पार्टीज़ ने तो वो देखा कि वहाँ तो कोई किसी का सैर सर जोड़ा है और किसी का पाँव जोड़ा है, किसी को यहाँ से उठाकर वहाँ पहुँचा दिया और किसी को वहाँ से उठाकर यहाँ पहुँचा दिया गया। मैं भद्रवाह में बैठ के ये बात आपको बता देना चाहता, बड़े स्पष्ट लफ्ज़ों में ये कह देना चाहता हूँ कि भद्रवाह कॉन्स्टिट्यूंसी जो है इस वक्त तकरीबन तकरीबन जो है एक लाख पचास हज़ार वोटर जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूंसी का था। Delimitation हम चाहते थे कि भद्रवाह की दो कॉन्स्टिट्यूंसी जो है बनाई जानी चाहिए थी, लेकिन आ, उसको तो टच किया नहीं गया और इन लोगों ने उस तरीके से जो है क्या नाम है Delimitation जो है लागू करते हुए और इस तरह का जो एक इन्होंने कमीशन बिठा के रखा था। मैं तो ये पूरे बड़े पुरजोर अल्फाज में ये बात कह देना चाहता हूँ कि जो भी वो कमीशन बनाया गया था वो एक ही तर्ज का बनाया गया था, वो एक ही पार्टी को सपोर्ट कर रहा था, न कि लोगों को इंसाफ मिलना चाहिए था। जिस इंसाफ के लिए जो है पॉलिटिकल पार्टीज और लोग जो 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 बिल्कुल अपनी उम्मीद लगाए बैठे थे, लेकिन वो नहीं हुआ। और आज जो जब दो दिन पहले रिपोर्ट को जो है सामने लाया गया, उसको सबमिट किया गया, तो लोगों के सामने वही आप बिल्कुल नज़र आ रहा है कि वो जो 50 पार की बात कर रहे हैं, क्योंकि डिलिमिटेशन उनकी इंस्ट्रक्शन पे, उनकी डायरेक्शन पे, उनकी मर्जी के मुताबिक जो है वो सामने लाया गया है। और वो 50 की बात पार की बात जो करते हैं वो जो है लोगों के साथ एक नाइंसाफ़ी है। पॉलिटिकल पार्टीज को दरकिनार रखा गया है, उनके उजरात लिए गए, उसमें भी दो आ, महीने जो हैं तकरीबन जब वो आ, लोगों की बातें सामने आई, पॉलिटिकल पार्टीज ने सामने रखी कि आखिरकार ये बिल्कुल धोखाधड़ी से काम लिया जा रहा है, तो वो भी एक ललीपॉप था कि दो महीने और तीन महीने का समय दिया गया कि हाँ जी आप अपने उजरात जो हैं वो पेश करें। लेकिन हर पॉलिटिकल पार्टीज़ ने हर इलाके से लोग आकर जो है फिर से जो है Delimitation commission से मिले, लेकिन आखिरकार फिर जब ये सामने तमाशा आ गया वो वही था जो उन्होंने पहले उसको डिस्क्लोज किया था, लेकिन आज जो है वो जो है वो सारा आ, सारी फिल्म जो है वो सारी पिक्चर जो है वो सामने आई।
सर, जिस तरीके से कुछ रोज़ पहले Delimitation की रिपोर्ट जो है सबमिट कर दी है, जम्मू कश्मीर में इलेक्शन किसी भी टाइम हो सकते हैं, आपकी क्या राय है इसमें?
देखिए, इलेक्शन हो या ना हो वो तो दूसरी बात है। आ, मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि शायद इनका मूड नहीं है वैसा कुछ करने का, क्योंकि इनके जो ग्राउंड लेवल के हालात हैं भारतीय जनता पार्टी के सर वो बहुत ख़राब हैं और लोग इनको उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे अगर इनने इलेक्शन करवाए। जहाँ तक Delimitation का सवाल है, Delimitation तो हम शुरू से ही बोलते आ रहे हैं कि ये भारतीय जनता पार्टी का एक उनके ऑफिस में बना हुआ डॉक्यूमेंट है जिसको सिर्फ Delimitation commission ने वेट किया और अपने दस्तखत किए हैं। तो वो एक और उसका सबूत जो कुछ महीने पहले एक कॉल रिकॉर्डिंग बीजेपी के प्रेसिडेंट और यहाँ के फार्मर एमएलए के बीच में आई थी, जिसमें उन्होंने एक पर्टिकुलर एक सेंटेंस बोला था कि इनको फार्मर एमएलए को बोला था जी ये लोग अब आपके साथ हैं, मैंने मैंने इनको आपके साथ जोड़ दिया। उन्होंने ये नहीं कहा था कि Delimitation के बाद ये आपके साथ जुड़ने वाले हैं, उन्होंने कहा था मैंने इनको आपके साथ जोड़ दिया है। तो उससे ये साफ जाहिर होता है कि ये इन्हीं का बनाया हुआ डॉक्यूमेंट है और Delimitation commission ने सिर्फ इनको वेट किया। और उसके और भी कई सबूत हैं जो आप कॉन्स्टिट्यूंसीज देखेंगे इन्होंने किस हिसाब से बनाई है, कितना हेर फेर किया है कॉन्स्टिट्यूंसीज में। डोडा वेस्ट की सीट में फार ईस्ट एरियाज़ उसमें ऐड किए हुए हैं, बीच में से ईस्ट के एरियाज़ वेस्ट में डाले हुए हैं चुन चुन के।
इसी तरह से अगर आप किश्तवाड़ की बात करें, किश्तवाड़ में पाडर कॉन्स्टिट्यूंसी पचास हज़ार की पॉपुलेशन पे बन गई, जो कि कोई लॉजिकल बनता ही नहीं अगर इनने जिसका क्राइटेरिया पॉपुलेशन और एरिया होता, और पचास हज़ार की पॉपुलेशन पे एक कॉन्स्टिट्यूंसी बना रहे हैं, दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसी है डेढ़ लाख पे एक लाख अस्सी हज़ार पे बना रहे हैं, कहीं पे एक लाख बीस हज़ार पे बना रहे हैं। तो ये हर लॉजिक में फ़ेल होते हैं और इन्होंने पूरी पूरी कोशिश की है कि इनका जो मकसद है यहाँ पे सरकार बनाने का उसकी तो और ये Delimitation उन्होंने उसके हिसाब से करवाई है, लेकिन इंशाल्लाह ये इस मकसद में कामयाब नहीं होंगे।